हेलो गाइज वेलकम बैक तो दी यूटीव चैनल मेरा नाम है तुशार और कैसे आप सब लोग I hope you all are fine so guys आप में फिर से एक इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हो चुका हूं आप सब के लिए आपके लिए लेकर हैं महिंद्र एक्सवी 3OO टॉब मॉडल डॉट ऑप्शनल विद तर्बो जीडिय पेट्रोल इंजन गाइज यह जो इंजन है यह डीसंटली महिंद्र ने लांच किया है और जो इस सेग्मेंट में कॉंपेक्ट एक्सवी सेग्मेंट इस सबसे फास्टेस् देखें एंड वीडियो स्टाट करने से पहले मैं थैंक्स करना जाता हूं महिंद्रा रागा मोटर जलंदर में इनका शोरू मैं थैंक्यू आपने वीडियो बनाने का मौका दिया और अगर आपने कोई भी कार प्रचेस करनी है और कोई भी आपको क्वेरिस चाहिए तो आपने चीज नोटिस की कि यहां पर हमें जो इसकी ग्रिल है और नीचे बंपर में हमें रैड एलिमेंट्स दी हूए है जिससे यह कार एक स्पोर्टी फील देती है डेफिनेटली और अगर मैं इसकी डाइमेंशन के बारे में बात करूं तो यहां पर हमें मिल जाती है लें जिससे आपको रफ पैचिस में बिलकुल भी दिकत नहीं आएगी बहुत ही बढ़िया आपको इस सेग्मेंट में मिल जाती है तो साथ ही बात कर लेंटे है इसकी प्राइजिंग के बारे में जो इसकी प्राइजिंग है वो स्टार्ट हो जाती है 8.41 लैक एक शोरूम और इ यह थी इसकी सारी डिटेल्स अब बात करते हैं इसकी फ्रंट लुक के बारे में यहां पर सबसे पहले आप इसकी ग्रिल चेकट एड़ के जीए यहां पर हमें जो इसकी ग्रिल है कंप्लीट पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाती है महंदरा का न्यू लोगो मिल जाएगा आपको और यहां पर आपको red elements मिल जाएंगे जिससे आपको पता चल जाएंगा कि यह जो इसका वीरेंट है यह तर्बो sport वीरेंट है अगर मैं बात करूं इसकी हैलेट के बारे में तो यहां पर हमें LED सेटप मिल जाता है विद प्रजेक्टर हमें यहां पर इंडिकेटर की placement मिल जाती है नीचे अगर मैं bumper के बारे में बात करूं तो यहां पर हमें fog lamps की placement मिल जाता है यह जो है गाईज यह है इसकी DRL है complete जो एक look provide कर देती है आपको और नीचे आप देख सकते हैं कि bumper में भी हमें red elements दियो हैं जो एक sporty feel दे रहे हैं आपको इसकी front profile अगर मैं बात करूं इसकी side profile के बारे में यह है इसकी side look आप check out कर सकते हैं यहां पर हमें 16 inches के diamond cut alloy wheels मिल जाते हैं जिसका tire size आपको मिल जाता है 205 55 8 16 inches की profile आपको मिल जाती है अगर मैं बात करूं इसकी over VMs के बारे में तो यह आपको electrically adjustable and foldable मिल जाते हैं अब देख सकते हैं यहां पर हमें piano black finish मिल जाती है over VMs पे और indicator placement भी आपको यहां पर मिल जाती है अगर मैं बात करूं इसकी door handle के बारे में तो यहां पर हमें request sensor मिल जाता है और अंदर हमें push start stop button भी provide हो जाता है यह है इसकी complete side look आप check out कर सकते हैं so guys यह है इसकी back profile की look back से भी कार बहुत फी premium फील हो रही है और अगर मैं बात करूं इसकी tail X की design के बारे में यह है इसकी design और यहां पर हमें reverse lamp की placement मिल जाती है यहां पर हमें indicator की placement मिल जाती है और नीचे हमें XV3OO की badging मिल जाएगी और यहां पर हमें नीचे bumper में दो parking sensors मिल जाते हैं यहां पर हमें back profile camera back camera भी मिल जाता है और महिंद्रा का new logo piper defogger high more stomp lamp और antenna भी हमें मिल जाता है यहां पर हमें shark fin antenna provide नहीं करती company और W8 की badging मिल जाएगी आपको यहां इसकी back की look अगर मैं बात करूं इसकी fuel tank capacity के बारे में तो यहां पर हमें 42 liters की fuel tank capacity मिल जाती है तो यह थी इसकी overall exterior की looks I hope आपको जो इसकी exterior है वो आपको बहुत ही बढ़िया लगी होंगी अब बात करते हैं इसकी interior के बारे में चलते हैं interior के अंदर एंड देखते हैं हमें company क्या offer कर रही है interior मिल जाती है यहां पर हमें complete black finish मिल जाती है dashboard पे भी और doors पे भी अगर मैं बात करूं दोर के बारे में तो यहां पर हमें piano black finish मिल जाती है जो इसे एक premium touch दे देती है all four power windows मिल जाएंगी हमें और जो इसकी power windows है उसको lock unlock करने के लिए controls एंड जो हमारी overview है उनको adjust करने के लिए controls मिल जाती है speaker की placement मिल जाएगी यहां पर हमें और नीचे हमें one liter की bottle लखने के लिए space मिल जाती है अगर मैं बात करूं इसकी seats के बारे में तो यहां पर हमें height adjustment भी seats में मिल जाती है और जो seats का comfort है वो आपको बहुत ही बड़ी है मिलने वाला है आप देखिए जो इसकी cushioning है आपको long rush में थकावट नहीं होगी तो अंदर जाने से पहले मैं आपको इसकी key check out करवा देता हूं यह है इसकी key आपको ऐसी दो keys मिलेगी remote keys है with lock unlock and boot opening का button आपको यहां पर मिल आपने अगर एक बात notice की होगी तो जो इसके non-turbo engines है वहाँ पर हमें जो इसका interior है वो हमें dual tone finish के साथ मिलता है लेकिन अगर आप turbo GDA engines के साथ जाते हैं तो आपको all black finish के साथ interior मिल जाते हैं जो इन variants को एक अलग look provide कर देते हैं अब बात करते हैं इसके instrument cluster के बारे में तो यह MS का function भी आपको यहाँ पर मिल जाता है बात करते हैं इसके steering wheel के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पर हमें leather app finish के साथ steering wheel provide हो जाता है यहाँ पर हमें music system के related controls मिल जाते हैं यहाँ पर हमें cruise control मिल जाते हैं और जो हमारी instrument cluster है उसको control करने के लिए यहाँ पर button provide हो जाते हैं सेंटर में हमें steering wheel के महिंद्रा का logo मिल जाएगा new logo और अगर मैं इसकी adjustment के बारे में बात करूं तो यहाँ पर हमें tilt only tilt adjustment के साथ ही steering आपको मिलेगा सो यह थी इसकी steering की details अब बात करते हैं इसके center console के बारे में तो यहाँ पर हमें music system है 8 inches का music system मिल जाता है जो हमें provide कर देता है android auto apple car play और जो इसकी अगर मैं touch के बारे में बात करूं तो यहाँ पर जो इसकी touch response है वो भी आपको बहुत बढ़िया मिलने वाला है आपको कोई भ इसकी surrounding हमें piano black finish मिल जाती है जो इसे एक premiumness add कर देती है नीचे अगर मैं बात करूं तो हमें यहाँ पर auto climate control मिल जाता है नीचे हमें charging socket मिल जाते है aux port मिल जाता है USB port मिल जाएगा बात करते हैं इसके gearbox के बारे में तो यहाँ पर हमें petrol engine है इसमें हमें six speed का manual gearbox मिल जाता है जो इसके throws हैं बहुत ही आपको smooth मिलेंगे और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो दो cup holders मिल जाएंगे handbrake और armrest भी मिल जाता है आप यहाँ पर अपना समान भी रख सकते हैं अंदर अब बात करते हैं इसके glove box के बारे में तो आपको decent space मिल जाती हैं यहाँ पर आप अपना समान वेगरा यहाँ पर रख सकते हैं यहाँ पर भी आप अपना समान रख सकते हैं चोटी सी space आपको यहाँ पर दी हुई है बात करते हैं इसके sun visor में यहाँ पर हमें lamp मिल जाता है with light बहुत ही बढ़िया function है यह और यहाँ पर हमें sun माइक भी मिल जाता है आप बात कर सकते हैं यहां पर calling के through so यह थी इसकी सारी in지는 की details अब चलते हैं रिर में देखते हैं हमें क्या features प्रोइड कर रही है company so गाइज यह है इसकी बैकडूर की look अप check out कर सकते हैं यहां पर भी हमें piano black finish मिल जाती है पावर बिंड़ो का कंट्रोल हमें मिल जाता है, स्पीकर ग्रिल मिल जाती है, सौफट अच यहाँ पर हमें कमपनी प्रोवाइट कर देती है, नीचे हमें 1 लिट्र की बाच टागने के लिए स्पेस हमें मिल जाती है, आप चलते हैं कार के अंदर देखते हैं हमें क्या स्पेस मिल रही है हुस्जाँ अब मैं आ गया हूं कार के अंदर एड़ up देखिए जो मेरे पैर है पूरे आगे तक जा रहे हैं और जो मेरे नी रूम है वो देखिए कितना बढ़िया मुझे मिल रहा है मतलब एक comfortable position में मैं बैठा हूँ और मुझे अगर मैं मैंने long routes में जाना है पीछे बैठ कर तो मुझे कोई भी थकावड यहां पर नहीं होगी और जो इसका hump है वो भी हमें इतना बड़ा नहीं मिलता और जो इसमें तीन लोग है यहां पर हमें पीछे भी एक lamp प्रवाइड हो जाता है halogen में तो यह है इसकी लुक आप चेक आउट कर सकते हैं पीछे से इंटीर की लुक मुझे तो यह कार बहुत ही बढ़िया लगी और आई होप आपको भी यह कार बहुत ही बढ़िया लगी होगी इसकी इंजन की लुक आप चेक आउट कर सकते हैं बात करते हैं इसकी डिटेल्स के बारे में यहां पर हमें 1.2 लिटर का 3 सिलेंडर तर्बो इंजन मिल जाता है जो प्रद्यूस करता है 128.73 भी एच्पी और 230 एनम का टॉक कंपनी क्लेम करती है 17 किलोमेटर पर लिटर की बात है जो एक बड़िया बात है और जो इसकी फिटन फिनिश है वो आप चेक आउट कर सकते हैं तो यह है इसकी कंप्लीट डिटेल्स सो गाइज यह थी महिंदर एक्षुवी 3OO टॉक मॉडल डॉलीट ऑप्शनल विट टर्बो जीडिय पेट्रोल इंजन कर फुल डिटेल्स रिव्यू आपको रिव्यू बहुत ही बड़िया लगा होगा अगर आपने कार को परचेस करना है तो प्लीज आप चूर में आईए कार को देखे और इसकी ट्रेस डेव लेजिए आपको बहुत ही बड़िया लगने वाली है कार अगर आज की वीडियो आपको बड़िया लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें जादा से जादा और लाइक करें वीडि टेक केर